Hey everyone, hoping you guys are doing absolutely great. So guys, कैसे हैं आप सब यार? आप में से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो कि एक नया कैमरा लेने का सोच रहे हैं एंड मुझे समझ नहीं आ रहा कि यार एक भेड़ चाल सी चल रही है लाइक पूरे यूट्यूब के ऊपर कि सारे सोनी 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 के ऊपर क्यों जा रहे हैं। मेरी वीडियो को किसी के साथ भी कंपेयर करके देख लो यार, अपने आप डिफरेंस जो है एक्चुअल में पता चल जाएगा। अभी बेसिक मेरे पास तो सेटअप भी ऐसा कुछ खास नहीं है, यहाँ से एक नॉर्मल सिक्सटी वाट की और यहाँ पे एक बीस वाट की रिंग लाइट जली हुई है और कोई भी लाइट जो है वो यहाँ पे नहीं जल रही है। एंड ये कुछ 4K में क्लैरिटी जो है वो आपको देखने को मिल रही है। सो, अभी जो हम कैमरा यूज़ कर रहे हैं वो यूज़ कर रहे हैं आपका canon का आर सिक्स। मैं canon का फ़ैन हूँ एक्चुअल में, टू हंड्रेड डी मेरे पास था। मुझे एक मेन्यू सिस्टम काफ़ी अच्छा लगता था, कलर्स इसके काफ़ी अच्छे आते हैं। सो, मुझे लगा कि यार मुझे ए सेवन फोर पे ना जाके इस पे जाना चाहिए। एंड प्लस ए सेवन फोर पे अगर मैं lenses की बात करूँ तो वो है कुछ ज़्यादा ही ओवर एक्सपेंसिव है। सो, आज की वीडियो हमारी स्पेसिफिकली दो lenses के ऊपर हैं जो अगर आप as a content creator suppose आप canon का अभी लेटेस्ट क्रॉप सेंसर में आर सेवन आया है, आर टेन आया है, अगर आप फुल बॉडी फ्रेम के अंदर आपकी आर सीरीज़ में canon U S R P पे जाते हैं, आर पे जाते हैं, R six, R five, R three पे जाते हैं, तो आपको आर एफ माउंट lenses जो हैं उनकी ज़रूरत पड़ेगी। सो मैंने बेसिकली यहाँ पे हमने थंबनेल भी निकाल दिया भाई। सो बेसिकली हमने यहाँ पे दो lenses जो हैं उनमें जो इन्वेस्टमेंट है वो करी है। एक है अपना 50 एम एम जिसकी क्लैरिटी जो है अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं। सो जैसे मैंने आपको बोला कि यहाँ पे एक 60 वाट्स की नॉर्मल गोडॉक्स की लाइट जल रही है, यहाँ पे एक 20 वाट की रिंग लाइट जल रही है और एक कलर चेंजिंग सी लाइट जो है वो यहाँ पे जल रही है। इतना कोई मेजर मैं डेढ़ सौ दो सौ वाट यहाँ पे यूज़ नहीं कर रहा हूँ। स्टिल uh, मेरा uh, जो शटर स्पीड है that is on one by fifty. मैं एफ वन पॉइंट एट जो है वो यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ एंड I S O जो है वो हमारा हंड्रेड पे यहाँ पे चल रहा है, जो सबसे लीस्ट होता है। सो, उसके हिसाब से आप देख सकते हो कि कितनी ज़्यादा ब्राइटनेस जो है वो मुझे 1.8 पे मिल रही है। बट अगर मैं डिस्टेंस की बात करूँ सो ऑलमोस्ट 50 एम एम, यार 50 एम एम मतलब फुल 50 एम एम हमें फुल बॉडी के अंदर मिल जाता है। बट 4K के अंदर हमें ऑलमोस्ट uh, मेरे ख्याल से पॉइंट थ्री या पॉइंट फोर का कुछ क्रॉप मिलता है। तो आप थोड़ा सा लेके चलोगे अराउंड अराउंड इस टाइम 53 54 एम एम के आसपास जो है वो यहाँ पे चल रहा होगा। एंड मेरे से ऑलमोस्ट छः फीट दूर जो है वो कैमरा है एंड कहाँ तक का जो मेरा फोकस है वो ले रहा है। अगर आप कुछ आ, ऐसा शूट कर रहे हैं सपोज़ जैसे दूर से शूट कर रहे हैं या आप गैप है आपके बीच में और आ, कुछ आपको पीछे हल्का सा ब्लर चाहिए, 1.8 आपको एफ में काम आने वाला है। सो ये lens मैं आपको भाई ज़रूर बोलूँगा आप ज़रूर लें, क्योंकि एक तो ये सस्ता है। अगर मैं 50 एम एम हाथ में पकड़ने की कोशिश करूँगा तो बेसिकली ये आपका हाथ होने वाला है ऐसा। और अगर आप ऐसे व्लॉगिंग कर रहे हो तो आप देख सकते हो मेरा मुंह तक जो है वो इस lens पे कवर नहीं कर पा रहा है, क्योंकि 50 एम एम बहुत ज़्यादा जो डिस्टेंस है वो हो जाता है एंड इसकी वजह से आपको 50 mm स्पेसिफिकली दूर के शूट्स चाहिए, को फ़ोटोज़ के लिए आपको चाहिए, पीछे डेप्थ चाहिए, पीछे ब्लर चाहिए, तो आप ये जो lens है उसको ले सकते हैं। खास करके मैं जैसे अब चाहता हूँ कि मेरा नीचे का हिस्सा ना दिखे, मुझे सिर्फ ये पोर्शन चाहिए। मैं अगर कुछ भी प्रोडक्ट दिखा रहा हूँ आपको, जैसे मैं सपोज़ आपको यहाँ से आ, ये जैसे lens बॉक्स दिखाता हूँ, तो आप देखोगे ये काफ़ी सही एक तो आ, जो प्रोडक्ट कैप्चर है और वो सब है उस पर फोकस बहुत ही ज़्यादा तगड़ा करता है। सो, अगर आप ये लेने का सोच रहे हैं, सपोज आप एक canon का कैमरा लेने का सोच रहे हैं, then I would suggest you guys कि आप दो lenses ज़रूर लें। खास करके अगर आप व्लॉगिंग की तरफ जा रहे हैं तो भाई एक ये सोलह एम एम का lens, ये आपका ऑलमोस्ट कॉस्ट करता है भाई मेरे ये इसके प्रिंट लिखा हुआ twenty six nine ninety five, ये मुझे ऑलमोस्ट पच्चीस साढ़े पच्चीस के हिसाब से पड़ा था। एंड इस पर लिखा हुआ है सेवनटीन नाइन नाइन नाइन्टी फाइव, ये मुझे ऑलमोस्ट सत्रह हज़ार रुपये के हिसाब से पड़ा। सो, ऐसे से दो lenses आपको लेने बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैं। <laughs> ओके गाइस, सो भाई डिफरेंस आप लोगों ने देखा कितना मेजर, कितना मैसिव डिफरेंस जो है वो आपको देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो, पहला जो हमारा lens था that was fifty M M. भाई इसको एक बार सही ढंग से बंद कर लेते हैं। सो, सबसे मेन खासियत पता है इन lenses की क्या है, ये lenses बहुत ही ज़्यादा छोटे हैं। अगर आप मेरे हाथ की उंगलियां देखोगे और इस lens को मैं कोने में रखता हूँ, स्टिल इतनी हाथ की उंगलियां जो हैं वो भाई बच जाती हैं। सो that means lens बहुत ही ज़्यादा हल्का है एंड बहुत ही ज़्यादा छोटा है, चाहे वो सिक्सटीन एम एम की बात करूँ या चाहे मैं यहाँ पे फिफ्टी एम एम की बात करूँ। सो सेम सेटिंग के ऊपर ये चल रहा है, I S O hundred and F two point eight and shutter speed जो हमारी चल रही है वो चल रही है one by fifty. But two point eight और वन पॉइंट एट के अंदर आपको डिफरेंस एक तो मेजर पता चला होगा कि थोड़ी सी ब्राइटनेस जो है उसके अंदर बहुत ड्रास्टिक चेंज आया होगा यहाँ पे। दूसरी चीज़ भाई आप ये देखो कि मेरे हाथ पूरे खुले हैं एंड स्टिल अभी भी कितना वाइड जो फ्रेम है वो हमें यहाँ पे मिलता है। सो अगर आप इतनी दूर रख रहे हैं, छः फुट सात फुट के डिस्टेंस पे सपोज अपना कैमरा रख रहे हैं, तो आपको इतना ह्यूज, इतना तगड़ा मार्जिन जो है, इतना वाइड एंगल जो है वो आपको मिलने वाला है। सो यूजुअली मैंने आपको क्यों बोला कि यार ये व्लॉगिंग के लिए बहुत अच्छा है, और ये है भाई व्लॉगिंग वाला सिस्टम। सो आपका हाथ जो होता है वो यूजुअली ऐसे रहता है व्लॉगिंग के टाइम पे, और कैमरा आपका जो आता है वो इतना आता है। सो स्टिल व्लॉगिंग पे भी अगर मैं आपको दिखाऊं तो इतना वाइड, मतलब आप लेके चलो कि मेरा हाथ पूरा का पूरा कवर हो रहा है और आपको व्लॉगिंग में कुछ ऐसा सा सिस्टम जो है वो यहाँ पे मिलने वाला है। सो, पहले के मुकाबले आपको ब्राइटनेस यहाँ पे कम लग रही होगी, स्टिल it's decent. हम इसका एक काम करते हैं, I S O मैंने को इतनी लाइट में मेरे को पता है कि मेरे को 200 I S O, 160, 200 I S O तो जाना पड़ता है। सो, अभी हम आ गए हैं 200 I S O पे और ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट मैं यहाँ पे बात करूँ सो यहाँ पे ऑलमोस्ट सेम सेटिंग आपको जो 1.8 वाली थी 50 एम एम वाली, वो यहाँ पे जो क्लैरिटी है वो मिलने वाली है। बट 50 एम एम पे जो फ्रेम आ रहा था भाई वो आ रहा था ऐसे, लिटरली ऐसे फ्रेम आ रहा था। और अभी मैं बात करूं सो ये मेरा नाक है और ये बिल्कुल कैमरा है, तो आप समझ सकते हो कि ऑलमोस्ट 10 इंच 11 इंच के डिस्टेंस पे हमारा जो कैमरा है वो यहाँ पे है। एंड uh, ये फ्रेम पे अगर आपको ये वाला फ्रेम चाहिए सिर्फ और सिर्फ, तो मैं आपको समझ लो कि यार आपको इतने डिस्टेंस पे जो अपना कैमरा उसको रखना पड़ेगा। बाकी अब हम आगे हैं बाहर और ये अभी ऑलमोस्ट फाइव फीट की हाइट के ऊपर मैंने जो ट्राइपॉड है उस पर कैमरा लगा रखा है। ये मैं बिल्कुल कैमरे के सामने खड़ा हूँ और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ऑलमोस्ट छः सात फीट के आसपास का डिस्टेंस जो है वो यहाँ पे देखने को मिल रहा है। बाकी आप वाइड एंगल में देख सकते हो कि कितना ज़्यादा वाइड जो है वो हमें यहाँ पे मिल रहा है। टू पॉइंट एट में फ्रैंकली बोलूँ तो इतना ज़्यादा ब्लर हमें नहीं मिल पाता है, चाहे वो मेरी आई स्पेस टाइम फोकस ले भी रहा है ये कैमरा, बट स्टिल मेरे को पता है कि ये पीछे जो एरिया है वो काफ़ी हद तक यहाँ पे विजिबल होगा। एंड uh, अभी जो हमारी सेटिंग चल रही है that is on one by fifty shutter speed two point eight, क्योंकि ये सिक्सटीन एम एम लगा हुआ है, टू पॉइंट एट से कम है नहीं इसके अंदर। एंड जो हमारा I S O चल रहा है वो इस टाइम चल रहा है हमारा हंड्रेड के ऊपर। सो, ऐसा सा कुछ लुक और lens आप देख सकते हो फोकस कैसे ले रहा है कैसे नहीं ले रहा, क्योंकि मैं एक बारी हिलने की कोशिश करता हूँ, एक बारी ट्राई करते हैं कि आई कांटेक्ट जो है वो हमारा छोड़ता है या नहीं छोड़ता। सो, कुछ ऐसा सा ट्राई कर लेते हैं। एंड uh, मैंने अभी तक जब भी इस lens को देखा है तो यार ये एकदम बहुत ही सही फोकसिंग जो है वो यहाँ पे रखता है एंड आपको बहुत ही जेन्युइन uh, रिजल्ट जो है वो यहाँ पे मिलने वाला है। स्पेशली अगर आप एक व्लॉगर हैं और आप व्लॉगिंग करना चाह रहे हैं तो व्लॉगिंग में आपको इस कैमरे में बहुत ही अच्छा रिजल्ट जो है और इस lens में बहुत ही तगड़ा रिजल्ट जो है वो यहाँ पे देखने को मिलता है। Okay guys, same situation, same settings and अभी हम ये बिल्कुल कैमरे के सामने खड़े हुए हैं और ये आप देख सकते हो कि इतने डिस्टेंस पे हमारा जो 50 एम एम है वो कितना फोकस ले रहा है यहाँ पे। सो, इसको फोकस में लेकर आते हैं and this is how it looks with 50 M M. Same situation पे हम यहाँ पे खड़े हुए हैं और आप देखोगे कि पूरा एरिया जो है वो कितना ज़्यादा हो गया। इस टाइम ये ओवर एक्सपोज मार रहा है। एफ वन पॉइंट एट पे जो है हमारी ये सेटिंग चल रही है। सो, अभी कोई सनी नहीं है, जैसे मैंने बोला कि बारिशें चल रही हैं, अभी ड्रिजलिंग भी जो है वो यहाँ पे शुरू हो गई है। मेरा कैमरा भाई इस टाइम शेड के अंदर है, so thank you for that. And जो हमारी सिचुएशन सिक्सटीन एम एम पे चाहिए थी हमें, तो हमें इसमें शटर स्पीड बढ़ानी पड़ेगी और शटर स्पीड बढ़ा के अब जो एक्चुअल में लुक है वो आप यहाँ पे देख सकते हो। बाकी एक बार इसकी प्रोसेसिंग देख लेते हैं कि हमारा जो फोकस है वो सही ले रहा है या नहीं ले रहा। सो, अगर आप देखोगे तो lens का फोकस स्पीड बहुत ही अच्छा है एंड uh, काफ़ी अच्छी तरीके से जो है ये हमारा lens काम कर रहा है। एंड अगर आपको सपोज रिकॉर्डिंग कुछ इस तरीके की अगर 10 फीट 8 फीट 10 फीट के करीब का गैप जो है आप देते हैं अपने शूट के अंदर, तो आप इस वाले lens पे ज़रूर जाइए जैसे मैंने बोला। प्लस इस प्राइस रेंज में जो आपको 1.8 मिल रहा है और साथ में 50 एम एम मिल रहा है, तो ये एक बहुत ही परफेक्ट डील होने वाली है। खास करके आर एफ माउंट जो कि बिल्कुल लेटेस्ट है, काफ़ी एडवांस है और जितने भी हमारे ई ओ एस आर की सीरीज़ है भाई, उनके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। सो आई होप आपको वीडियो समझ आई हो। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे नहीं है तो चैनल को SUBSCRIBE कर ले कुछ ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव कंटेंट के लिए, प्रोडक्ट रिव्यूज़ के लिए। एंड जल्दी मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो के साथ। Till then take care, God bless, bye bye.